हेलो फ्रेंड्स, Diya aur mamma ki rasoi में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। तो आज आप सबकी स्पेशल डिमांड पर मैं बना रही हूँ एक ऐसे पेड़े जिनको बनाना बहुत आसान है और इस रक्षाबंधन पर आप इसको ज़रूर ट्राई करें। ये खाने में बहुत ही tasty है, मुंह में जाते ही घुल जाते हैं। तो एक बार इस रेसिपी को ट्राई करना तो बनता है। इसे बनाना बहुत आसान है, आप घर पर इसे झटपट बनाकर तैयार कर सकते हैं और इसमें बिल्कुल भी कोई झंझट का काम ही नहीं है। तो एक बार इस रेसिपी को जरूर ट्राई करें। तो चलिए देर ना करते हुए देखते हैं इसे बनाने के लिए हमें क्या क्या चाहिए। तो इस स्पेशल मिठाई को बनाने के लिए यहाँ मैं ले रही हूँ हाफ कटोरी खोया, हाफ कटोरी पनीर, इसे मैंने हाथों से तोड़कर क्रम्बल कर लिया है। साथ में मैं स्वाद अनुसार ले रही हूँ शुगर, इसके साथ मैं ले रही हूँ मिल्क पाउडर। शुगर यहाँ पर आप कम ज़्यादा अपने स्वाद के अनुसार कर सकते हैं। अब सबसे पहले हम ले लेंगे एक कढ़ाई और इसमें हम डालेंगे टू टेबल स्पून के करीब शुद्ध घी। जैसे ही घी मेल्ट हो जाता है हम इसमें ऐड कर देंगे हाफ कप के करीब milk और इसे बॉयल आने तक उबालेंगे। जैसे इसमें बॉयल आ जाता है हम इसमें ऐड करेंगे स्वाद अनुसार शुगर। यहाँ मैं हाफ कटोरी शुगर ले रही हूँ, आप अपने टेस्ट के अनुसार ले सकते हैं। जैसे ही ये मेल्ट हो जाए हम इसमें ऐड करेंगे अपने पनीर को और इसे गाढ़ा होने तक पकाएंगे। आप देखेंगे थोड़ी ही देर में, लगभग दो से तीन मिनट में ही ये गाढ़ा हो जाएगा और इसे लगातार चलाते हुए हमें कुक करना है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे अपने जो हमने खोया लिया था उसे और अपने पनीर के मिक्सचर में इसे प्रॉपर मिक्स करेंगे और इसे तब तक कुक करेंगे जब तक ये एक डो के फॉर्म में ना आ जाए। लगातार चलाते हुए मीडियम फ्लेम पर इसे कुक करना है। तो थोड़ी ही देर में आप देखिए ये एक डो के फॉर्म में आ गया है। तो बस हमें इतना ही इसे कुक करना है और हम गैस की फ्लेम को करेंगे बंद और एक परात में इसे ट्रांसफ़र कर लेंगे। और अब हम इसे हल्के गरम में ही अच्छे से मैश करेंगे। अगर आपके हाथ जलें तो आप किसी कटोरी या ग्लास की हेल्प ले सकते हैं। और अब हम इसमें ऐड कर देंगे इलायची पाउडर और इसे भी अच्छे से मिक्स करेंगे। और इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे जो हमने मिल्क पाउडर लिया था उसे। आप ध्यान रखिएगा इसको हल्के गरम में ही आपने मिल्क पाउडर को ऐड करना है और इसे भी प्रॉपर मिक्स करेंगे। अब हमारे जो परात में ये बैटर चिपक गया है इसके लिए हम एक चाकू की मदद से चारों तरफ से अच्छे से एक साथ करते हुए इकट्ठा कर लेंगे। और साथ ही मैंने कुछ पिस्ता को बारीक कट कर लिया है जिससे हम गार्निशिंग करेंगे अपने पेड़ों की। अब आप देखिए हमारा जो डो है वो परात में बिल्कुल भी स्टिक नहीं हो रहा है, यानी बस ये Peda बनाने के लिए तैयार है। अब हम हाथों में लगाएंगे थोड़ा सा घी और इसको गोल गोल शेप देंगे। आप अपने पसंद के शेप इसे दे सकते हैं। यहाँ मैंने गोल बनाकर उंगली से प्रेस करूंगी और इसी तरीके से हम बाकी सभी पेड़ों को बनाकर तैयार कर लेंगे। और अब हम करेंगे इसकी प्लेटिंग। तो यहाँ मैंने सारे पेड़े अपने प्लेट में डेकोरेट कर लिए हैं और अब हम इसे गार्निश करेंगे पिस्ता से।
तो ये देखिए हमारे बहुत ही tasty और बहुत ही हेल्दी, मुंह में जाते ही घुल जाने वाले पेड़े बनकर तैयार हो गए। इस रक्षाबंधन पर आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और आपको ये रेसिपी मेरी कैसी लगी ये कमेंट करके मुझे बताना बिल्कुल ना भूलें। और अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब भी कर लें। मेरी हमेशा कोशिश रहती है कि मैं बिल्कुल सिंपल तरीके से किसी भी रेसिपी को बनाकर दिखाऊं, ताकि आप भी उसे इजीली अपने घर पर बनाकर तैयार कर सकें और उसको एंजॉय कर सकें। तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आ रही हैं या नहीं। मुझे आपकी कमेंट्स का बेसब्री से इंतज़ार होता है। तो बस वीडियो को लाइक और कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you.